नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे REAMING OPERATION के बारे में, जो DRILLING MACHINE OPERATION का एक टाइप है। जानेंगे कि इस ऑपरेशन को कैसे किया जाता है और इसका मेन पर्पस क्या रहता है। REAMING OPERATION को परफॉर्म करने से पहले हमें वर्क पीस में DRILLING OPERATION को परफॉर्म करना पड़ता है एक होल को ड्रिल करने के लिए। उसके बाद जो होल हमने DRILLING OPERATION से ड्रिल किया है उसकी जो ज्योमेट्रिकल एक्यूरेसी है बहुत कम होती है, सरफेस फिनिश भी उसकी अच्छी नहीं होती। इसलिए हमें उस पर्टिकुलर होल को फिनिशिंग देने के लिए, उसके साइज़ को एक्यूरेट करने के लिए हम REAMING, REAMING OPERATION को परफॉर्म करते हैं। और REAMING OPERATION को परफॉर्म करने के लिए जिस मल्टी पॉइंट रिवॉल्विंग टूल का हम इस्तेमाल करते हैं उसको हम रीमर के नाम से जानते हैं। तो यहाँ डायग्राम अगर आप देखें, तीन टाइप के रीमर इसमें आपको नज़र आ रहे हैं। सबसे पहले ये हेलिकल रीमर है, उसके बाद स्पाइरल रीमर है और ये स्ट्रेट रीमर है। एक प्रकार से ये हैंड रीमर और मशीन रीमर हैं। और जो REAMING OPERATION है इसको हम हैंड के द्वारा भी कर सकते हैं और इसको मशीन के द्वारा भी किया जाता है। और रीमर को अगर हम देखें, इसका ये जो पार्ट होता है जिसे हम सेंक कहते हैं, और जो फ्लूट्स होते हैं वो इसकी बॉडी पर बने होते हैं और इसे हम फ्लूट लेंथ भी बोलते हैं। इस सेंक को हम जो हमारी मशीन का जो ड्रिल चक है, जो मशीन के स्पिंडल के साथ अटैच होता है, तो ड्रिल चक में इसको इंसर्ट किया जाता है और इस मोटर को ड्राइव करके हम जो हमारा रीमर है उसको हम, अ, रोटेट करते हैं और उसके बाद उसकी फीडिंग की जाती है वर्क पीस के अंदर, जिस वर्क पीस में हमने DRILLING OPERATION को परफॉर्म करके पहले ही होल को बनाया था, तो उस होल में हम रीमर को फिर से इंसर्ट करते हैं ताकि होल को हम एक्यूरेट साइज दे सकें और उसकी सरफेस फिनिश को बढ़िया कर सकें। तो इस प्रकार से REAMING OPERATION को परफॉर्म किया जाता है। डायरेक्टली हम REAMING OPERATION को नहीं करते, बेसिकली जो DRILLING OPERATION है उसको फॉलो किया जाता है REAMING OPERATION के द्वारा। एक प्रकार से जो REAMING OPERATION है ये एक हाईली फिनिश्ड सरफेस हमें प्रदान करता है और इस पर्टिकुलर ऑपरेशन में जो मटेरियल रिमूवल रेट है वो एक प्रकार से नेग्लिजिबल होता है और इस ऑपरेशन के द्वारा हम स्ट्रेट, स्मूथ और एक्यूरेट होल हम इसमें बना सकते हैं। अगर हम एक्यूरेसी की बात करें तो इसमें हमें plus minus point zero zero five M M की एक्यूरेसी हम इसमें अचीव कर सकते हैं। और एक प्रकार से जब हमें प्रॉपर होल की फिनिशिंग करनी है, उसके साइज को एक्यूरेट बनाना है, तो उस केस में सबसे ज़्यादा जो ऑपरेशन प्रयोग किया जाता है वो REAMING OPERATION होता है। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया REAMING OPERATION, जो DRILLING MACHINE OPERATION का एक टाइप है, इसे किस टूल की मदद से किया जाता है और इसको करने का मेन पर्पस क्या रहता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और जल्द ही हाजिर होते एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।